गाइज हमने सैंड़ीच खाया और सैंड़ीच मुझे बहुत जादा ही टेस्टी लगा तो चलो चलते हैं अब भईया क्या बना रहे बही आप क्या बना रहे हो आप पॉफ बन रहे हैं कौन का पॉफ बही है एक आलू वाला पॉफ बन रहे है गाइज और एक पनीर वाला कि खाइई कि बनता है तो दज्वाइब कर दिंदर अलु की इसके नरु की फ्रकीं होती हैि अलु आलु वाला पजीटी पंफीट बाइब तो इसोान सदो कुलीन को प्याज को तो प्याज की है अब और तॉमर्डो केचप जबें हमारे दोस्तों को थोड़ा से तीज कमीक लिए कि अब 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 और गलीनिए हमारे दोस्तों को जा बता है क्या हम I am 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 बाते ही जित रशेति कोड़ा है हाँ दोनों पंजा आप देख सकते हो भाईया के ठेली पेदे को पुरा है तो सब सजा हुआ है और और यह जो ठेला है ना कापी पॉश्च भी है ति वारिश की दरू में जितना हो सकता है कि आप कुछ बहार का इंगनोर करते है लिकिन मुझे को इभी पॉश्च चेया धिखते है तो में इस जड़ूर खाती हों को प्रेश किया शील कर रहे हो रहे है यह है और न जिप है कि अन्युट सोब तो में तो में टारी हमें कैना है कि अब अब जसे ऐसे में चूहिए तरकटे बड़कर वाले नहसे तड़क नहाना है तू समुष्य कि वाले कि जूआ तक पांदे नहाना तो तो समभूम्दर में नहाओ किनारों में क्या रखा है और खाना है तो को फ्वाब फॉप ये हमारा पॉप आप दीच सकते हो हमारा पॉप रैडि हो गया है हम आपों इस तर की बताते हैं कि दूमर का पॉस कैसा है बहुता बहुता अगर आपको पॉस काना है तो आप जलूर नागपूर गांधी बाग में बॉंबे पॉप एन सैंडिच सेंटर में आईए जर आपको सैंडिच भी एकडम सुपा पी लेगा और पॉप तो उसकी तो बात ही ठोड़ दो बहुत जादा स्पाइसी बनाया है यहने चम तड़कता कि बहुत अच्छा लग रहा है कि आपको भी ऐसा मज़ा लेना तो आईए गांधी बाग में वांबे पॉप एन सैंडिच सेंटर में और मज़ा लीजी आप हुप कर दो भाग मसद भी एक लाग में अलु अरता रिफक में अलु आपको आपको हुप बारप एक आपको फट खुटव आपको पनीर कर दो है एक अड़ो है पच्पान और पाने बार पाहिंद पाहिए कर द दो खौट Veterans टु जो उब डु स भाल कर द हो भाल तो गाइज मेरा सेन्वीच भी खाके हो गया है पफ भी खाके हो गया है मुझे तो बहुत ही अच्छा लगा अगर आपको भी ऐसा टेस्ट चाहिए तो आप लोग जरूर आईए नाक्तूर के कांधी बाग बॉम्बे पफ और सेन्वीच सेंटर में तो गाइज हम आज का व्ल